नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है मेरा YouTube channel पर। आज का जो केस है samsung J2 core का ऊपर है। ये जो सेट है ये किसी दूसरे शॉप से रिटर्न है। तो उन्होंने जो है लगभग सारा काम कर लिया बोर्ड में, पावर IC change कर दिए, CPU MMC दोनों जो है रिवॉल्व कर दिए, तो हैंडसेट जो है फिर भी रिकवर कर नहीं पाया। तो मेरे पास जब आया, मैंने इसको जब टेस्ट किया, चार्जर लगा के जब मैंने पावर IC का आउटपुट में वोल्टेज चेक किया तो वोल्टेज जो है वेरिएशन हो रहा था, जो कि वेरिएशन का कारण जो है शॉर्टिंग की वजह से हो रहा था। किसी लाइन पे शॉर्टिंग होने की वजह से वोल्टेज जो पावर IC का जो आउटपुट में वोल्टेज जो है वेरिएशन होता है। तो इस सेट का जो है कोई डायग्राम नहीं है बोर्नियो में और ना कोई बीट मैप है। तो मैं मेरा एक्सपीरियंस के हिसाब से काम किया है। तो मैंने जब बोर्ड को अच्छा से चेक किया तो CPU का नीचे जो है एक कैपेसिटर शॉर्ट नज़र आया। तो मेरे को लगा कि इसका जो है CPU short हो चुका है, लेकिन बोर्ड में जो है काफ़ी काम हुआ था। तो मैंने सोचा कि इसका CPU जो है शॉर्ट है तो सेट जो है रिकवर नहीं होगा। तो CPU उठा के बाद जब मैंने <clears throat> देखिए नीचे जो ये कैपेसिटर है मैंने चेक किया तो फिर भी ये शॉर्ट आ रहा था। तो एक्चुअली ये कितना वोल्टेज का लाइन है ये तो मेरे को मालूम नहीं था, क्योंकि इसका जो है डायग्राम नहीं है। तो मैंने जो सोचा है कि जब पावर IC का आउटपुट में वोल्टेज वेरिएशन होता है तो कोई वीरेज का लाइन शॉर्टिंग होने की वजह से ये वोल्टेज जो है वेरिएशन होता है। तो मेरा एक्सपीरियंस के हिसाब से मैंने इसको टेस्ट करके तो 1.8 वोल्ट मैंने इधर इंजेक्ट किया है। इंजेक्ट करके मैंने जब देखा है तो MMC के ऊपर में जो 3 कैपेसिटर है वो मेरे को हीटिंग नज़र आया उधर। तो मैं अभी इधर देखिए वोल्टेज इंजेक्ट करके फिर बोर्ड को थोड़ा देखूंगा कि किधर हीटिंग हो रहा है। तो मेरे को जो है MMC के ऊपर 3 तो कैपेसिटर लगा हुआ था, उधर हीटिंग महसूस हुआ। तो उधर रोजिन स्मोक लगा के मैंने जब फिर वोल्टेज इंजेक्ट किया तो उधर ही जो है एक कैपेसिटर मेरे को शॉर्ट मिला था। तो वीडियो पे आप आगे देख पाइएगा। तो मैं बोर्ड को थोड़ा क्लीन करके फिर से एक बार टेस्ट करूँगा, क्योंकि अभी अभी CPU उठाया, बोर्ड थोड़ा गर्म है, इसलिए मेरे को पता नहीं चल रहा था कि एग्जैक्ट हीटिंग कहाँ पर हो रहा था।
तो बोर्ड थोड़ा ठंडा होने के बाद मैंने फिर से इसमें वोल्टेज जो है इंजेक्ट किया है 1.8 वोल्ट। पहले तो मैंने इसमें 1 वोल्ट देके इंजेक्ट किया था, तो ज़्यादा एम्पेयर कंज्यूम नहीं कर रहा था डीसी में। तो डीसी में कुछ 400 या 500 मिली एम्पेयर जो है वो कंज्यूम कर रहा था, तो उससे जो है बोर्ड गर्म नहीं हो रहा था। तो फिर मैंने थोड़ा वोल्टेज बढ़ाया, 1.8 वोल्टेज देके जब दिया तब जाके 1.2 1.3 ऐसा एम्पेयर कंज्यूम कर रहा था। तब जाके मेरे को MMC का ऊपर जो है 3 कैपेसिटर जो है मेरे को हीटिंग महसूस हुआ। अगर ये वोल्टेज मैंने पहले इंजेक्ट कर देता CPU लगाने के बाद, अगर हम लोग का CPU, मैंने तो सोचा CPU ख़राब है, लेकिन CPU अगर अच्छा रहता तो फिर हम लोग का CPU जो है शॉर्ट हो सकता था। इसलिए मैंने पहले CPU को रिमूव किया, फिर इसके बाद चेक किया तो फिर भी कैपेसिटर जो है वो शॉर्ट नज़र आ रहा था। फिर जाके वोल्टेज इंजेक्ट किया, फिर जाके मेरे को जो है CPU MMC के ऊपर में प्रॉब्लम नज़र आया। तो अभी देखिए मैं ऊपर में MMC के ऊपर में जो 3 कैपेसिटर है उसको मैं चेक करूँगा, तो उधर जो है मेरे को फुल शॉर्ट नज़र आ रहा था। मीटर में जो है डायोड मोड में 002 के साथ रीडिंग आ रहा था कि फुल शॉर्ट है। बिना डायग्राम का भी आप मोबाइल रिपेयर कर सकते हैं, थोड़ा आपको टाइम लग सकता है इसमें। मेरा केस में ये बहुत टाइम लगा था मेरे को भी इसको प्रॉब्लम को ढूंढने में। सारा बोर्ड को मेरे को चेक करना पड़ा अच्छे से, क्योंकि बोर्ड में बहुत सारा काम हो चुका था। तो मैंने एक एक करके पावर एसी भी उठा के मैंने देखा था कि पावर एसी के नीचे कोई शॉर्टिंग है कि नहीं। तो पावर एसी का नीचे कोई शॉर्टिंग नहीं था, पावर एसी जो है वो अच्छे से लगा हुआ था। जिसने भी काम किया है इसमें उसका हैंड स्किल बहुत अच्छा है, सिर्फ उसको सर्किट की नॉलेज नहीं था, इसलिए जो है वो ये रिपेयर कर नहीं पाया, या तो जल्दी में काम किया इसलिए वो जो है सेट को रिपेयर कर नहीं पाया। तो मेरे को ये सेट जो है रिकवर करने में लगभग 2 घंटा टाइम लग गया था। तो ये देखिए जो हम लोग का जो ये कैपेसिटर है ये शॉर्ट आ रहा था, तो इसको मैं रिमूव कर दिया जब, तब जो है हम लोग का शॉर्ट जो है वो निकल गया था। और जो है सेट चालू करके मैंने जब इसको वोल्टेज मापा था तो इधर जो है 1.8 वोल्ट ही लाइन आ रहा था।
तो मैंने वो वीडियो में दिखाया नहीं, मैंने सेट जो पैक कर दिया तब उसके बाद मेरे को थोड़ा देखना था कि वो कितना वोल्टेज का लाइन है। तो फिर मैंने सेट को खोल के फिर मैंने इसको चेक किया था, तो उधर जो है 1.8 वोल्ट ही लाइन आ रहा था। अगर आपके पास भी ऐसा कोई केस आए तो आप भी इधर वोल्टेज चेक कर सकते हो, जो है 1.8 वोल्टेज उसमें आ रहा था, जो कि वीरेज 1.8 वोल्ट लाइन है मेरे हिसाब से। बाकी पता नहीं मेरे को, क्योंकि इसका जो डायग्राम अभी अवेलेबल नहीं है बोर्नियो में। तो मेरा जो है अभी शॉर्ट निकल गया है। अभी मैं CPU को जो है वापस लगाऊंगा। CPU भी मैंने बिना रिवॉल्व किए लगाया हूँ। जो CPU मैंने उठाया एकदम परफेक्ट उठाया, कोई भी बॉल मेरा जो है शॉर्ट नहीं हुआ। तो अच्छा हैंड स्किल आपके पास भी होगा तो आप भी ऐसे ही CPU remove करके फिर आप लोग इंस्टॉल कर सकते हैं इसमें। ये जब आप बहुत सारा मतलब बहुत दिन से काम करते करते आपका जब हैंड स्किल बहुत अच्छा हो जाता है तो आप भी ये सब करने लगोगे। नए बंदे जो है वो थोड़ा प्रैक्टिस करें अच्छा से, जितना आप प्रैक्टिस करेंगे स्क्रैप बोर्ड में उतना आपका हैंड स्किल जो है अच्छा होगा। तो देखिए मैंने बिना रिवॉल्व किए जो है CPU को लगा दिया। तो इधर थोड़ा कंफ्यूजन हो गया था CPU कैसे निकला था, मैं थोड़ा भूल गया था। इसका डॉट पॉइंट जो है मैंने देख के नहीं रखा था, इसलिए थोड़ा अच्छे से नीचे देख के और CPU का नीचे देख के मतलब इसका जो बॉल जो है मिला के फिर मैंने इसको लगाया था। तो आप भी ऐसा गलती ना करें, पहले CPU उठाने का पहले आप एक पिक्चर ले लें या तो बोर्ड में किसी जगह पे स्क्रैच कर ले जिधर नॉच पॉइंट होता है। बाकी ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, आप ऐसे भी देख के आप मिला के भी आप लोग लगा सकते हैं। तो ये सब छोटा छोटा चीज़ को ध्यान में रखना पड़ता है। और काम करने के वक्त थोड़ा मैंने माइंड डिस्टर्ब हो गया था, इसलिए मैंने बहुत टाइम से इसको मैंने मतलब चेक करके फिर ये जो है फॉल्ट मेरे को मिला है। तो वीडियो से आपको कुछ ना कुछ सीखना को लिए मिलेगा शायद। वीडियो आप पूरा देखिए।
और चैनल पे मेरा जो भी नया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह के वीडियो पाने के लिए, और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरा हर एक नया वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग के पास चला जाएगा। और वीडियो को शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा ताकि किसी और का भी हेल्प हो जाए इस वीडियो से। देखिए J260 इसका मॉडल है और मैं इसको अभी LCD लगा के फिर चेक कर रहा हूँ। तो इसका बैटरी में जो है चार्ज नहीं था, तो मैंने इसको पावर सप्लाई लगा के फिर ऑन किया, तो मेरा जो सेट है वो रन हो गया था। ये सैमसंग गैलेक्सी J2 core है। देखिए हम लोग का सेट जो है पूरा ऑन हो चुका है, टच वगैरह सब परफेक्ट वर्किंग कर रहा है। देखिए सेट में बहुत काम हुआ है, सारा शील्डिंग उठा हुआ था, पूरा बोर्ड में कोई भी जगह नहीं जो है काम नहीं किया हुआ था। बहुत मेहनत से इस सेट को मैंने रिपेयर किया है। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।